हाई फ्रेंग्स दिस शाश्राइट यो वाचिंग टेग फाइबर आज के इस विडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे Android TV का UI कहीं भी किसी भी डिवाइस के इंदर एक्सपिरेंस कर सकते हैं या Android TV का YouTube का UI के मैं बात कर रहा हूँ जो हम लोग को मिलता है Sony के devices में कुछ स्मार्ट TV में या फिर एक्सेक्टरा एक्सेक्टरा में तफी यार इस UI को आप यूज कर सकते हो हर एक device में for example कोई भी Windows laptop हो या फिर Android का Mac हो या फिर Android का Chromebook हो कोई भी device में चाहे वो जीओ फोन हो या फिर iPhone 10 हर एक device में काम करता है तो पताते हैं यार इसको कैसे यूज कर सकते हैं तो या गाइस बुरावस्तिमों सिंगल बिनेट तो यार इधर आप लोग देख सकते हैं मैं अभी तक इसको connect करके रखा आपने laptop को इंटरनेट से तो फिर आप लोगों को भी connect करना पड़ेगा आपने laptop को इंटरनेट से और चले मैं यूज कर रहा हूँ यहां पर Chrome आप लोग भी Chrome यूज करो मेरा suggestion है क्योंकि YouTube की UI को चलाने के लिए वह सबसे best है आपको type करना है address bar में youtube.com slash tv तो इधर आपको YouTube और TV करके मेरे सामने तो दिख गया होगा और यह अभी load हो रहा है और जिसे आप लोगों को Android TV में मिलता है वैसा ही यहां पर UI आ रहा है थोड़ा बहुत वैसा ही है अब मैं आपको बता दूँ यहां पर scroll कैसे कर सकते हैं सबसे पहली बात मुझे पता है कि बहुत लोग करेंगे कि इसमें scroll नहीं होता तो आपको अपने keyword की arrow की इसको use करके करना है जैसे मैं अभी use कर रहा हूँ अपने keyword की arrow की इसको तो फिए ओपर नीचे कहीं भी चले जाओ अब मैं बताता हूँ आपके subscription कैसे आएंगे इधर तो सबसे पहले तो आप लोग को sign in करना होगा इसके अंदर यह जो इंसान का icon दिख रहा है इसको पहले आपको tap करना है and then आपको यहां पर एक link दे रहा है youtube.com slash activate पर जाओ और फिर बाद में यहां पर यह code को डालो तो यहार चलते है new tab में and then इसी link को डालते है youtube.com slash activate तो करते हैं enter और यार रखेगा YouTube TV को use करने के लिए आपके पास Gmail account होना चाहिए हर एक के पास होता है आचकल तो तो यार अब यह खुल रहा है और आप लोग को इधर सबसे पहले code डालना होगा later minute अभी load हो रहा है and as you can see यहां पर मुझे एक enter code करके कह रहा है तो यहां पर जो आपको code मिलता है जैसे यह वाला है तो उसको आपको copy करके वहां पर डालना है but यहार इसको याद मत करना क्योंकि हर एक device पर अलग लग रहता है तो यहां पर आ रहा है l r j x r j x and r p w x r p w x and इसको डालने के बार आपको next करना है next करने के बार आपके सामने यह आपकी जितने भी एकाउंट से गूगल के जिससे भी आपने इसके इसके इंदर साइनन किया होगा अपने computer में तो फी वह सब आपको दिखाने लगेगा जैसे आप लोग देख सकते हैं यह चार एकाउंट में तफी यह मैं अपना main account यूज करूँगा और उसके बाद मुझे यहां पर पासवर्ट डालना होगा तो यह थोड़ा टाइम वेट कर लो पासवर्ट डाल के यूँ आया तो यह मैंने पासवर्ट डाल दिया था और यहां पर कुछ youtube on tv wants access to your google account करके एक prompt आ रहा है एक्चली यह permission है तफ यह इसको allow कर दो और आप लोगों के कह रहा है view and manage rental purchase history ब्ला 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 तो इसको allow कर दो और allow करने के बाद याद रखेगा जबी भी आप इसको कोई भी permission दे रहे तफ याप tabs please मत change किजगा जिससे आपकी permission जो है वो break होने से बच जाएगी तो success device connected आ गया अब चलते है YouTube TV पे और यहां पे sign in हो चुका है यहां बहुत अच्छी बात है sign in हो गया यहां पर अभी आप लोग देख सकते हैं सब कुछ आ रहे है और carry minority और बाकी सब लोग आ रहे है और मैं subscription भी आप लोग को यहीं पर मिल जाएंगी देख लो यार subscription आ रहे है तो यार चलते हैं अब अपने tech fiber वाले site पे तो यार सबसे बहले मैं बता दूँ इसके अंदर tech fiber डाला and then search किया और मैं अपना सिफ उसे keyboard यूस कर रहा हूं और कुछ भी नहीं माउस को मैं छोड़ दे रहा हूं छोड़ दे रहा हूं पुरा अब अपने arrow keys को यूस करके नीचे जाओंगा और यहां पर आ गया as you can see जो black background है बाकी सब वीडियो के ऊपर उसके अलावा इधर एक white background दिख रहा है जिसको मैंने select किया है तो यहां पर आपको playlist भी दिख जाएंगी और enter तो यहां बहुत अच्छा तरीका है और अगर आप F11 टैप कर देते हैं तो आपको यह पास full screen आ जाता है अब आप बिलकुल android tv के तरह इसको use का सकते है और अगर आप लोग के पास android tv नहीं है तो यह बहुत अच्छा तरीका है yeah that's amazing तो देख सकते है यार quality बहुत बिकार है net slow है इसलिए तो यार इधर आपको shortcut keys भी मिलती है थोड़ी बहुत तो escape अगर आप tap करें escape अगर आप अपने keyboard पे दबाते है तो फिर आप पीछे चले जाएंगे और s अगर आप दबाते है तो फिर search for example मैं s दबा रहा हूँ तो फिर मेरे सामने search आ गया और यार अब इस वीडियो में बस इतना ही मैं भी आपको अपनी नई वीडियो में मिलूँगा प्लीज इस वीडियो को करना like, comment, share, subscribe यार subscribe वाला बटन दबा दो 89 हो चुके है 100 पहुचा दो प्लीज तो यार इस वीडियो में बस इतना ही आपको मैं अपने नई वीडियो में thanks and bye झाल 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 झाल